नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर अठारह। <clears throat> ये आपके पठन अभियान की कार्यपत्रिका और आज की थीम है हमारी सच्चाई। ये आपका चौथा हफ्ता यानी कि फोर्थ वीक चल रहा है। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D लिखेंगे, आपका नाम लिखेंगे, आपके टीचर का नाम लिखेंगे और डेट डालेंगे सात जन फरवरी दो हज़ार बाईस। तो आइए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। जीवन में सच बोलने का बहुत ही महत्व है। विद्यार्थी जीवन में तो इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। आइए दी गई कहानी को पढ़कर जानते हैं कि सच्चाई इंसान के जीवन को कैसे बदल देती है। हम्म, सच बोलना बहुत ज़रूरी है। अगर आप झूठ बोल रहे हैं तो आपको एक झूठ बोलने के बाद फिर उसे छुपाने के लिए दूसरा झूठ, और इस तरीके से आपको हमेशा झूठ ही बोलना पड़ेगा। अगर आप एक बार में सच्चाई बोल देते हैं तो आपको उन्हें छुपाने के लिए झूठ नहीं बोलना पड़ेगा, है ना। तो हमें अपने जीवन में कोशिश करनी चाहिए कि हम हमेशा सच बोलें। चलिए कहानी पढ़ते हैं। इस कहानी में क्या होता है। एक गांव में ईमानदार लकड़हारा रहता था। लकड़ियां काटते समय अचानक उसकी कुल्हाड़ी हाथ से छूटकर नदी में जा गिरी। नदी का पानी बहुत गहरा था और उसे तैरना भी नहीं आता था, अतः वह किनारे पर बैठकर रोने लगा। तभी नदी में से पानी की देवी बाहर निकली। उसने लकड़हारे से उसके रोने का कारण पूछा। कारण जानकर वह नदी में से एक सोने की कुल्हाड़ी लेकर आई और लकड़हारे को देने लगी, पर उसने लकड़हारा पर उसने कुल्हाड़ी नहीं ली और कहने लगा, यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। <clears throat> पानी की देवी वापस नदी में गई और नदी से चांदी की कुल्हाड़ी लेकर आई और लकड़हारे को देने लगी। उसने फिर से मना कर दिया और कहा कि यह कुल्हाड़ी भी मेरी नहीं है। तीसरी बार कूदकर नदी देवी नदी में से लोहे की कुल्हाड़ी लेकर आई। लकड़हारे ने खुशी खुशी अपनी कुल्हाड़ी ले ली। पानी की देवी उसकी सच्चाई देखकर अति प्रसन्न हुई और तीनों कुल्हाड़ियां लकड़हारे को इनाम में दे दी। लकड़हारा तीनों कुल्हाड़ियों को पाकर बहुत प्रसन्न हुआ और उन्हें लेकर खुशी खुशी घर आ गया। देखा आपने, जब लकड़हारे की कुल्हाड़ी पानी यानी नदी में गिर गई तो पहली बार उसे सोने की सोने की कुल्हाड़ी मिली, उसने मना कर दिया। दूसरी बार चांदी की मिली, फिर भी मना कर दिया। क्यों? क्योंकि वो ईमानदार था और सच बोलता था। तो उसने सिर्फ अपनी लोहे की कुल्हाड़ी जो थी उसे ही अपना बताया और उसे ही लिया। तो रानी जो देवी थी वो उन्होंने खुश होकर उसे तीनों कुल्हाड़ियाँ दे दी। चलिए अब देखें इसमें क्या हमें करना है। आपको क्या लगता है कि अगर लकड़हारा पहली ही बार में सोने की कुल्हाड़ी को अपनी बता देता तो पानी की देवी क्या करती? अपने शब्दों में लिखे लिखो लिखिए। तो पानी की देवी क्या करती? उसे एक भी कुल्हाड़ी नहीं देती। क्यों? क्योंकि वो ईमानदार नहीं था। पानी की देवी पानी की देवी उसे एक भी कुल्हाड़ी नहीं देती क्योंकि वह क्योंकि वह ईमानदार नहीं था, हो था। ठीक है? अगला है, अगर <clears throat> आप अगर लकड़हारे की परिस्थिति में होते तो क्या करते? अपने माता पिता व शिक्षक से चर्चा कीजिए। तो अगर मैं लकड़हारे की जगह होती तो मैं भी सिर्फ़ अपनी ही कुल्हाड़ी लेती। हम लिखेंगे, यदि मैं, ये, यदि मैं लकड़हारे की जगह होती तो सिर्फ़ अपनी लकड़ी की कुल्हाड़ी लेती या लेता, जो जो लड़के हैं वो लेता लिख, लिखेंगे, ठीक है? यदि मैं लकड़हारे की जगह होती या होता तो सिर्फ़ अपनी लकड़ी की कुल्हाड़ी ही लेता या लेती, ठीक है? इस कहानी को अगर आपको कोई शीर्षक देना है, देना होता तो आप क्या देते? शीर्षक मतलब उसका नाम हम क्या रख सकते थे? हम इसका नाम रख रख सकते थे लकड़हारे की ईमानदारी या ईमानदार लकड़हारा, कुछ भी। तो मैं लिख देती हूँ, ईमानदार, सॉरी, <coughs> लकड़, लकड़हारे की ईमानदारी। ईमानदारी, आप लकड़, ईमानदार लकड़हारा भी लिख सकते हैं। दूसरा, ईमानदार लकड़हारा, दार लकड़हारा। और भी बहुत सारे नाम हो सकते हैं, पानी की देवी और लकड़हारा, कुल्हाड़ी और लकड़हारा, इस तरीके के बहुत सारे नाम हो सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कभी इच्छा पूर्ण करने वाली देवी मिल जाए तो आप उनसे, उससे क्या मांगोगे और क्यों? अगर मुझे कभी शिक्षा, मान लीजिए आप विद्यार्थी हैं और आपको अगर ये देवी मिल जाए या मुझे को इच्छा पूर्ति वाली देवी मिल जाए तो मैं उनसे मांगूँगी कि मुझे मुझे शिक्षा शिक्षा दें व जीवन में जीवन में खुशियाँ दें खुशियाँ दें, ठीक है। आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी मांग सकते हैं, जो आपका, जो आपकी इच्छा हो आप वो मांग सकते हैं। पेरेंट्स, आपके लिए सजेशन है कि आप बच्चों को बताएँ हमें हमें हमेशा सच्चाई और ईमानदारी से अपना काम करना चाहिए कि ईमानदारी से किया गया काम हमेशा सफल होगा, नहीं तो हमें जब हम कोई चीज़ झूठ से या किसी की बेईमानी से करते हैं तो हमारी चीज़ें वो सफल नहीं होती हैं। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।